Hey everyone, this is Shalu and welcome to my channel Shalu's kitchen and lifestyle. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कच्चे आम से बनी आम की लौंजी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आम की लौंजी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है तीन बड़े कच्चे आम, जिसे मैंने धोकर सुखा लिया है। अब इसे मैंने छोटे-छोटे स्लाइसेस पे कट कर लिया है। इसे कट करके थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। आप इसे आधे घंटे एक घंटे के लिए रख सकते हैं। फिर गैस ऑन कर उसमें पैन चढ़ाएंगे और इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। जब ये गर्म हो जाएगा तो इसमें मैं यहाँ पे रिफाइन ऑयल डाल रही हूँ। आप कोई सा भी कुकिंग ऑयल डाल सकते हैं। और फिर रिफाइन को अच्छे से गर्म होने देंगे तो जब तक इसमें थोड़ा धुआं ना निकले। उसके बाद यहाँ पर मैं सूखी लाल मिर्च डाल रही हूँ। जब ये थोड़ा सा चटक जाएगा तब इसमें मैं डाल रही हूँ अजवाइन, फिर थोड़ा जीरा, कलौंजी और फिर मैं यहाँ पे डालूँगी सौंफ। अब ये थोड़ा लाल हो गया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ सारे कटे हुए कच्चे आम। अब इसे अच्छे से हम लोग मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसे हम 10 मिनट तक फ्राई करेंगे और इसे बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे। और जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा तब हम लोग हम इसमें हाफ टी स्पून से भी कम नमक डालेंगे और फिर इसमें हम हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इसे डालने के बाद हम लोग इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर सिर्फ कलर के लिए डालना है। अब यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हम लोग इसमें एक कटोरा चीनी डालेंगे। आप चाहे तो चीनी स्किप कर सकते हैं। और फिर यहाँ पे यहाँ पे मैं गुड़ डाल रही हूँ। आप चाहे तो सिर्फ गुड़ से भी बना सकते हैं। अब इसमें थोड़ा पानी ऐड करेंगे पानी ऐड करने के बाद इसे हम लोग अच्छे से चला लेंगे ताकि जो चीनी है वो अच्छे से डिल्यूट हो जाए। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हम 20 से 30 मिनट तक पकाएंगे ताकि गुड़ और चीनी दोनों अच्छे से डिल्यूट हो जाए। और जब चीनी डिल्यूट होगा तो इसमें और ज़्यादा पानी आ जाएगा, तो इसलिए हम गैस के फ्लेम को मीडियम या हाई में भी रख कर इसे पकाएंगे जब तक ये ठीक नहीं हो जाता, और इसे बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे। यहाँ पर ये थोड़ा थिक हो चुका है, इसे हम लोग थोड़ी देर और थिक होने के लिए रखेंगे। अब इसे हम लोगों को ज़्यादा भी थिक होने नहीं देना है, थोड़ी सी ग्रेवी रहने देना है। अब ये लगभग तैयार हो चुका है और इसमें बहुत अच्छा सा कलर भी आ गया। अब आम की लौंजी बनकर तैयार है और इसमें कितना अच्छा थिकनेस आ गया है। अब गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए रहने देंगे और फिर इसे एक बाउल में निकाल देंगे और इसे ठंडा होने के लिए हम लोग रख देंगे। और जब ये ठंडा हो जाएगा तो आप इसे किसी भी एयर टाइट कांच के जार में रख सकते हैं और इसे महीनों, कई महीनों तक खा सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए आम की खट्टी मीठी लौंजी बनकर रेडी है।
तो एवरीवन, ये थी आज की रेसिपी Kachhe Aam Ki Launji, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। I hope आपको ये रेसिपी वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको ये मेरी ये रेसिपी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आप लोग मुझे INSTAGRAM में भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा INSTAGRAM हैंडल है सालू कुमार सेवन वन फाइव। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ मैं आपको फिर एक न्यू वीडियो के साथ। Thanks for watching, bye.